नमस्कार, आप देख रहे हैं The Angle, मैं हूं आपके साथ दीपाली माथुर। चलिए नजर डालते हैं इस वक्त की सुर्खियों पर। चुनाव आयोग ने किया चुनावों की तारीखों का ऐलान। पांच राज्यों में सात चरणों में होंगे मतदान। 10 मार्च को होगा प्रत्याशियों के भाग्य का फैसला। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत किसानों को देंगे राहत। ओलावृष्टि से फसल खराबे का मुआवजा देगी सरकार, गिरदावरी के दिए निर्देश। पंजाब सरकार के खिलाफ राजस्थान भाजपा ने राज्यपाल को सौंपा ज्ञापन, कड़ी कार्रवाई की करी मांग। वसुंधरा राजे के करीबी भवानी सिंह राजावत ने की गहलोत सरकार की तारीफ, पट्टा देने पर जताया आभार। पांच राज्यों में होने वाले चुनावों की तारीखों का ऐलान हो चुका है। चुनाव आयोग ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताया कि पांच राज्यों में सात चरणों में चुनाव कराए जाएंगे। यूपी में 10 फरवरी को पहले चरण का मतदान होगा, 14 फरवरी को दूसरे चरण का मतदान होगा, जिसमें पंजाब, उत्तराखंड, गोवा में भी चुनाव होंगे। वहीं 20 फरवरी को तीसरे चरण का मतदान होगा, 23 फरवरी को चौथे चरण का मतदान, 27 फरवरी को पांचवें चरण का मतदान होगा। पांचवें फेज में मणिपुर में भी वोटिंग होगी। 3 मार्च को छठे चरण का मतदान किया जाएगा। 7 मार्च को सातवें चरण का मतदान होगा। वहीं 10 मार्च को मतगणना होगी। चुनावों की तारीखों के ऐलान के साथ ही पांचों राज्यों में आचार संहिता भी लागू हो गई है। वहीं चुनावों के दौरान कोरोना नियमों की पालना का पूरी तरह से ध्यान रखा जाएगा। कोरोना संक्रमण को देखते हुए पोलिंग बूथ भी ज्यादा बनाए गए हैं। चुनाव आयुक्त ने बताया कि इस बार मतदाताओं की संख्या ज्यादा है। उन्होंने कहा कि कोरोना काल में चुनाव कराना चुनौतीपूर्ण है। कांग्रेस की महासचिव प्रियंका गांधी आज सोशल मीडिया के जरिए जनता से रूबरू हुई। इस दौरान उन्होंने ऑनलाइन ही जनता के पूछे गए सवालों के जवाब दिए। प्रियंका गांधी ने यहां एक सवाल का जवाब देते हुए कहा कि नकारात्मकता का मुकाबला सकारात्मक होकर किया जा सकता है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस हमेशा सकारात्मक अभियान चलाती है। हमें इस बात की परवाह है कि देश का विकास कैसे किया जाए। चुनाव आयोग की प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले ही सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने बड़ी घोषणा की है। यादव ने कहा कि अगर उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी की सरकार बनती है तो हम छात्र छात्राओं तथा नौजवानों को लैपटॉप उपलब्ध कराने का कार्य करेंगे। इतना ही नहीं, उच्च शिक्षा प्राप्त करने के आकांक्षी मेधावियों को विदेश भी भेजा जाएगा। अखिलेश यादव ने प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार पर भी हमला बोला है। उन्होंने कहा कि ये सरकार केवल झूठे प्रोपेगेंडे चला रही है। मैंने कई बार कहा कि हिटलर के पास तो सिर्फ एक प्रोपेगेंडा मिनिस्टर थे, ये सरकार तो पूरी तरह प्रोपेगेंडा पर चल रही है। भाजपा से ज्यादा झूठ बांटने वाला कोई नहीं है। वहीं चुनावों की तारीखों के ऐलान से पहले ही पंजाब में नए डीजीपी को नियुक्त कर दिया गया है। वीरेश कुमार भवरा पंजाब के नए डीजीपी नियुक्त किए गए हैं। भवरा सिद्धार्थ चट्टोपाध्याय की जगह लेंगे। वी के भवरा उन्नीस बैच के आईपीएस अधिकारी है और इस समय डीजीपी होमगार्ड तैनात हैं। वे विजिलेंस चीफ के तौर पर भी काम कर चुके हैं। यूपीएससी को भेजे गए पैनल में उनका नाम सबसे ऊपर रहा है। भावरा की डीजीपी पद पर नियुक्ति ऐसे समय हो रही है जब राज्य में विधानसभा चुनाव की तैयारी शुरू हो चुकी है। प्रदेश में हुई भारी बारिश और ओलावृष्टि से हुई किसानों के फसल खराबे का गहलोत सरकार मुआवजा देगी। सरकार ने जल्द ही गिरदावरी करने के निर्देश दिए हैं। गिरदावरी की रिपोर्ट आते ही प्रभावित किसानों को नियमानुसार मदद की जाएगी। आपदा प्रबंधन विभाग के प्रमुख शासन सचिव आनंद कुमार ने बताया कि फसल खराबे की गिरदावरी करने के निर्देश दिए गए हैं। गिरदावरी रिपोर्ट आने के बाद प्रभावित किसानों को नियम के अनुसार सहायता राशि दी जाएगी। राहत और आपदा प्रबंधन विभाग के सचिव के अनुसार ओलावृष्टि से हुई फसल के नुकसान का आकलन कर प्रभावित किसानों को मुआवजा देने की कार्रवाई होगी। प्रधानमंत्री की सुरक्षा में हुई चूक के मामले को लेकर आज राजस्थान भाजपा ने राजभवन जाकर राज्यपाल कलराज मिश्र को ज्ञापन सौंपा। इस दौरान नेता प्रतिपक्ष गुलाबचंद कटारिया, उपनेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौड़, सांसद रामचरण बोहरा, मुख्य प्रवक्ता रामलाल शर्मा मौजूद रहे। भाजपा नेताओं ने पंजाब सरकार पर कार्रवाई की मांग की। भाजपा ने इस मामले में कड़ी कार्रवाई करने की मांग की है। उपनेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौड़ ने कहा कि पंजाब में जिस प्रकार का वातावरण बना हुआ है वो चिंताजनक है। निश्चित तौर पर कल की घटना ने पूरे घटनाक्रम को और लोमहर्षक बना दिया है। आतंकवादियों का पंजाब में छुपा होना कहीं न कहीं गहरी साजिश की ओर इशारा करता है। उन्होंने मांग की कि आतंकवादियों को पनाह देने वालों पर भी कार्रवाई होनी चाहिए। पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे के करीबी भवानी सिंह राजावत के निशाने पर कांग्रेस के राष्ट्रीय नेताओं से लेकर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत तक रहते हैं, लेकिन आज भवानी सिंह राजावत ने कांग्रेस की राजस्थान सरकार के लिए जमकर तारीफ की है। उन्होंने राज्य सरकार के पट्टा वितरण अभियान की सराहना की है। ये मौका था जब कोटा दक्षिण के महापौर राजीव अग्रवाल उनके घर पर मोखापाड़ा स्थित पैतृक मकान का पट्टा देने पहुंचे थे। इस पर राजावत ने उनका धन्यवाद जताया। राजावत ने कहा कि कांग्रेस सरकार हमारे शासन में जो हम नहीं कर पाए वो कर रही है। मुझे खुशी है कि नगर निगम कोटा दक्षिण की तरफ से घर घर जाकर पट्टे जनप्रतिनिधियों को दिए जा रहे हैं। राजस्थान विश्वविद्यालय का आज इकतीसवां दीक्षांत समारोह और छिहत्तरवां स्थापना दिवस आयोजित हुआ। इस कार्यक्रम में 113 विद्यार्थियों को 119 स्वर्ण पदक, चार सौ बहत्तर पीएचडी, तीन डिलिट और एक लाख तिरपन हजार उपाधियों का वितरण किया गया। राज्यपाल और कुलाधिपति ने वर्चुअल कार्यक्रम को संबोधित किया। कलराज मिश्र ने कहा कि शिक्षा, स्वास्थ्य, व्यापार, तकनीक, उद्योग, पूंजी, श्रम और संस्कृति सभी क्षेत्रों में देश कैसे सर्वोच्च स्थान पर पहुंचे, विश्वविद्यालय शिक्षण के अंतर्गत इस पर विचार किया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि शिक्षा ऐसी होनी चाहिए जो व्यक्ति को शिक्षित बनाने के साथ आत्मनिर्भर भारत का निर्माण कर सके। मनोहरपुर कस्बे के समीपवर्ती छारसा गांव में कोरोना जागरूकता अभियान के तहत सामुदायिक मीटिंग का आयोजन हुआ। डिजिटल एम्पावरमेंट फाउंडेशन के तत्वावधान में ये मीटिंग हुई। इस मीटिंग में व्यापक रूप से बढ़ रही कोरोना महामारी से बचने के उपायों के बारे में बताया गया। फाउंडेशन के वॉलंटियर डॉक्टर धर्मेंद्र रोजवाल ने कोरोना महामारी में सरकारी गाइडलाइन का पालन करने के लिए बताया। इस अभियान के तहत मास्क वितरण, youth meeting, door to door survey, मुख्य बाजार में माइक से अनाउंसमेंट करवाना और वॉल पेंटिंग आदि के माध्यम से कोरोना महामारी में जागरूकता अभियान किया जा रहा है। जागरूकता अभियान के तहत सामुदायिक मीटिंग में गिरधारी गुजर, जगदीश वर्मा, मदन लाल, नरेंद्र बंगाली, किशोर बुनकर, नागराज, मोहन आदि मौजूद रहे। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।